नमस्ते दोस्तों, Crypto Dost के इस अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। ये जो मैं आज वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, ये मैं बहुत इंपॉर्टेंट समझता हूँ। अगर आप नए नए शुरुआत कर रहे हैं अपने cryptocurrency investments की दुनिया में, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इन चीज़ों को समझें, क्योंकि अगर आप इन चीज़ों को फॉलो नहीं करेंगे तो cryptocurrencies में जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो पूरी तरह डूब सकता है। बहुत सारे जो नए इन्वेस्टर्स हैं वो एक्साइटेड तो हो जाते हैं cryptocurrencies के प्रॉफिट्स को देख के, लेकिन पूरी तरह से जो है वो सिक्योरिटी का ध्यान नहीं रखते, क्योंकि अब ये मार्केट बहुत नया है। इसलिए ज़रूरी ये है दोस्तों कि आप अपने cryptocurrency investments का ख्याल खुद रखें। अभी क्योंकि रेगुलेशंस आए नहीं हैं, कोई आपका cryptocurrency इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है, हम अभी नए स्टेज में हैं, इसलिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है अपने cryptocurrency investments को संभाल के रखना। और ये पूरी जो जिम्मेदारी है दोस्तों वो आपके ऊपर है, कोई आपके इन्वेस्टमेंट्स को सेफ एंड सिक्योर नहीं रख सकता। अगर आप खुद से अगर आप सेफ नहीं हैं, अगर आप केयरफुल नहीं हैं, तो आपके सारे इन्वेस्टमेंट्स डूब सकते हैं। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कुछ दस tips जो आपको काम आएंगे आपकी cryptocurrency इन्वेस्टमेंट को बचाने में। सबसे पहला दोस्तों, बेसिक्स। मैं हमेशा बेसिक्स पे बहुत स्ट्रेस करता हूं दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप बेसिक्स ही नहीं कर रहे हैं ठीक, तो आगे जाके जो एडवांस चीज़ें करनी है हमें cryptocurrency transactions को लेके या cryptocurrency exchanges को लेके, वो आप कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप बेसिक्स सही रखें। यहाँ पे मैंने दो तीन पॉइंट्स लिखे थे कि सिक्योर, स्ट्रॉन्ग, डिफरेंट पासवर्ड्स। तो ये सबसे ज़रूरी है कि पासवर्ड्स आपको हर cryptocurrency एक्सचेंज आपको पासवर्ड बनाने बोलेगा, तो जाहिर सी बात है कि आप उन पासवर्ड्स को आप सिक्योर रखें, स्ट्रॉन्ग रखें। हर बार अलग अलग पासवर्ड्स बनाए दोस्तों। हमें आदत हो जाती है कि एक, एक दो पासवर्ड जो हमारे मेन होते हैं उन्हीं को हम बना बना के चलते रहते हैं। तो हर बार आप क्या करें, आप अलग अलग पासवर्ड्स बनाएं। एटलीस्ट एक आपके पास चार पांच पासवर्ड्स का एक बैंक होना चाहिए और या उसके वेरिएशंस होने चाहिए, ताकि एक पासवर्ड अगर कोई हैकर हैक भी कर लिया, किसी के पास अगर वो पासवर्ड है, तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो आपके सारे इन्वेस्टमेंट्स को एक्सेस कर सकता है। दूसरी बात दोस्तों, अपने कंप्यूटर वगैरह में आप जब भी आप ब्राउज करते हैं तो हमेशा कभी आप पब्लिक वाईफाई वगैरह मत यूज़ किया कीजिएगा दोस्तों। प्लीज़ प्राइवेट वाईफाई, घर के वाईफाई पे जो सिक्योर है उसको यूज़ कीजिए दोस्तों। कंप्यूटर को जो है आप एंटी जो वायरस सॉफ्टवेयर वगैरह आप लगा के रखें। तो ये जो जो बेसिक जो एक चीज़ें होती है ना दोस्तों, ये तो मैं सबके लिए बोलूँगा, ये सिर्फ cryptocurrency investments के लिए नहीं है, आपके नेट बैंकिंग के लिए भी है, ये आपके stock investment, mutual fund investments सबके लिए लागू होते हैं ये बेसिक्स जो है। बेसिक्स पे आप शुरुआत करें। अपने जो आपका इकोसिस्टम है, जहां जो एक मशीन से आप जहां पे cryptocurrency investments करने वाले हैं उससे शुरुआत करें, उसको स्ट्रांग रखें, पासवर्ड स्ट्रांग रखें, जो ईमेल आईडी जहां से आप एक्सेस करने वाले हैं आप अपने cryptocurrency exchanges को, उनको उसके जो पासवर्ड को स्ट्रांग रखें। यहां से आप शुरुआत करें दोस्तों और उसके बाद अगले स्टेप्स की ओर जाएं। ये देखिए दोस्तों, इनेबल two factor authentication. अभी two factor authentication आपने अगर Binance यूज किया है तो आपने देखा होगा, इवन Koinex में भी है ये फैसिलिटी। अब two factor authentication होता क्या है, आपने जब एक cryptocurrency exchange में आप जब आईडी और पासवर्ड डालते हैं तो वो आपको आपका एक two factor authentication पूछता है, मतलब आपका एक नेक्स्ट स्टेप। जैसे India में जो है ओ टी पी वगैरह आते हैं क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से, तो उसी तरह का है। लेकिन इसमें कैसा होता है कि जैसे एक जो most common two factor authentication use होता है वो है गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप के थ्रू।
उसमें होता क्या है कि आपको एक गूगल ऑथेंटिकेटर का ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, उसको अपने Cryptocurrency एक्सचेंज से लिंक करना पड़ता है और उसके बाद फिर वो हर बार जो है आपको ये कोड जो है बदल बदल के देते रहता है। मतलब आपको क्या करना होता है, ईमेल आईडी और पासवर्ड से आप साइन इन करेंगे और फिर आप वो जो गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप है उसमें देखेंगे कि वो कोड क्या है जिसके जो आपको डालना है, इनपुट करना है। तो ये जो कोड है दोस्तों हर बार बदलता है, इसलिए बहुत ही सेफ तरीका है जो है किसी भी Cryptocurrency एक्सचेंज को एक्सेस करने का। तो जहां पे भी आप ट्रेडिंग करते हैं, जहां पे भी आपके इन्वेस्टमेंट्स हैं, वहां पे प्लीज two factor authentication आप करके रखें दोस्तों। गूगल ऑथेंटिकेटर जब सबसे अच्छा तरीका है करने का। कुछ कुछ जो exchanges हैं वो ईमेल two factor authentication भी यूज़ करते हैं। मतलब आप जब लॉगिन और आईडी लॉगिन आईडी और पासवर्ड यूज़ करेंगे उसके बाद आपको आपके ईमेल पे एक two factor authentication code आएगा। कुछ कुछ exchanges एस एम एस के थ्रू भी करते हैं, तो ये दोनों भी एडिशनल लेयर्स हैं अच्छे, लेकिन जो गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप है दोस्तों वो सबसे अच्छा तरीका है। एक और बात बताता हूँ मैं दोस्तों, आप जब पहली बार two factor authentication आप जब करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको एक क्यू आर कोड मिला होगा जिसको आप स्कैन करेंगे आप अपने ऑथेंटिकेटर गूगल ऑथेंटिकेटर के ऐप पे। तो वो जो क्यू आर कोड है उसके साथ एक की भी दी होगी, और जो वो जो की और क्यू आर कोड है दोस्तों उसको प्लीज संभाल के रखिएगा। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप फोन चेंज करते हैं या आपका फोन जो है कहीं गुम जाता है तो ये जो की है आपको वापस जो है उस अकाउंट को लिंक करने में काम आएगा। अगर ये की आप खो देंगे दोस्तों तो आप लिंक नहीं कर पाएंगे और फिर आप अपने Cryptocurrency एक्सचेंज को एक्सेस नहीं कर पाएंगे दोस्तों। तो प्लीज ये केयरफुली कीजिएगा। बहुत लोग इसमें मिस्टेक करते हैं, मैंने सुना है लोगों ने जो अपने two factor authentication की वजह से वो एक्सचेंज को एक्सेस नहीं कर पाए। तो प्लीज आप इस गलती को मत दोहराइएगा दोस्तों। प्लीज वो जो आपको क्यू आर कोड और वो जो की मिलेगा उसको प्लीज सेफ रखिएगा और अपने फोन्स को तो आप बिल्कुल बहुत ही सेफ रखिए दोस्तों। तीसरा दोस्तों, डेटा को बैकअप करना। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, आप बहुत सारे, आप सोचिए आप कितने सारे हम exchanges के साथ ट्रेडिंग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। आपके पास India में शायद आपके पास एक दो अकाउंट्स होंगे, Koinex में, Zebpay पे, Coinome में, दो तीन India के ही एक्सचेंज हो गए। फिर आप इंटरनेशनल exchanges जाते हैं दूसरे कॉइन्स खरीदने के लिए, Binance में जाते हैं, KuCoin में जाते हैं, Poloniex, Bittrex, तो बहुत सारे exchanges दोस्तों। तो इतना सारा जो आपके पास डेटा है, पासवर्ड्स अलग अलग हैं और इतनी सारी चीज़ें हैं, इतना इन्फॉर्मेशन है, प्राइवेट कीज़ है, पब्लिक कीज़ है, तो इतनी सारी चीज़ों को जो है बैकअप करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप ये कहीं खो देते दोस्तों, कहीं आप कई लोग ईमेल पर रखते हैं, लेकिन दोस्तों अगर ये आपका समझिए ईमेल हैक हो गया तो क्या करेंगे आप। तो मैं इसलिए बोलता हूं कि आप इन, इस डेटा को बैकअप कर रखिए, सिक्योरली रखिए दोस्तों। एक ही जगह पे सारा डेटा मत रख लीजिए बैकअप करके। नॉर्मली लोग पासवर्ड मैनेजर्स वगैरह यूज करते हैं जो एनक्रिप्टेड होते हैं, काफी सेफ होते हैं, पेड वर्जन होते हैं नॉर्मली दोस्तों, वो सेफ होते हैं। तो उसमें आप थोड़ा सा डेटा बैकअप कर सक, करके रख सकते हैं, कुछ कहीं आप लिख के रख लीजिए। तो ये जब डेटा बैकअप करना बहुत जरूरी है दोस्तों। ये जो इतना सारा इन्फॉर्मेशन है, आज तक कभी हमें इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन याद करने की जरूरत नहीं पड़ी। अभी तक हमें सिर्फ नेट बैंकिंग आईडी पासवर्ड्स और एक दो जो हैं हमारे जो स्टॉक exchanges के जो आईडी पासवर्ड्स होते हैं उनको हमें याद करने की जरूरत पड़ती है दोस्तों। लेकिन अभी जो है Cryptocurrency की दुनिया में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपको खुद स्टोर करना पड़ेगा दोस्तों। तो इस इकोसिस्टम में ज़रूरी है कि आप अपने डेटा को बैकअप करके रखें, ताकि अगर आप डिवाइस चेंज करते हैं, मोबाइल फ़ोन आपका बदलता है, कुछ भी कोई भी रीजंस हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपका सडनली आपका अगर सिस्टम डाउन हो गया, कुछ भी हो सकता है दोस्तों, तो उस केस में आपके पास जो डेटा अवेलेबल होना चाहिए ताकि आप कहीं और से आप अपने फंड्स को, अपने Cryptocurrency investments को जो है एक्सेस कर सकें।
चौथा दोस्तों मैं बोलूंगा आप avoid phishing attacks. Phishing attacks क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है, एक आपको ईमेल या कुछ आता है जो बहुत जेन्युइन लगता है, वो ऐसा लगेगा आपको एक ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन से ही आ रहा है या Cryptocurrency एक्सचेंज से आ रहा है, ऐसे किसी एक बहुत ही जेन्युइन सोर्स आ रहा लगेगा। लेकिन लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे उस ईमेल को तो वहाँ पे आप उसे वो ऐसा कुछ प्राइवेट इन्फॉर्मेशन मांग लेगा, या वहाँ से आप, आप उसका अगर आप ईमेल आईडी देखेंगे तो कुछ अलग ही ईमेल आईडी होता है वो जहाँ से इन्फॉर्मेशन वो आ रही है। तो ये फिशिंग अटैक से बहुत लोग शिकार बनते हैं दोस्तों, अपना प्राइवेट की वगैरह दे देते हैं, वहाँ पे अपने कॉइन्स को वो भेज देते हैं बिना सोचे समझे। तो नॉर्मली एक मैंने देखा है, एक जो फिशिंग अटैक बहुत नॉर्मल है, उसमें क्या होता है कि लोग बोलते हैं कि हम आपको फ्री जो है टोकन्स देंगे तो उसके बदले आप अपना प्राइवेट की दे दीजिए, और ऐसे बहुत सारे जो तरीके निकाल लिए लोगों लोगों ने, स्कैमस्टर्स ने, कि कैसे वो लोगों को जो है आप बना सकते हैं। और you know ऐसे बहुत सारे जो चीज़ें हैं दोस्तों हो रही हैं इस इस इकोसिस्टम में। तो प्लीज़ अपनी आंखें खुली रखें, प्लीज़ जेन्युइन जो है सोर्सेज हैं वहीं से आप ईमेल्स वगैरह जो है एक्सेस करें। प्लीज़ जो ईमेल्स हैं आप हमेशा देखें क्या है, किसी भी ऐसे वैसे लिंक पे क्लिक मत कीजिए, कोई भी अटैचमेंट डाउनलोड नहीं कीजिए, क्योंकि उस अटैचमेंट में मैलवेयर हो सकता है, वायरस हो सकता है जो आपके सिस्टम को इन्फेक्ट कर दे और फिर वो जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह रिले कर सकता है दोस्तों हैकर्स को। तो प्लीज़ ईमेल आप अगर खोलिएगा तो एक जेन्युइन सोर्स के थ्रू ही खोलिएगा। आप लिंक्स वगैरह प्लीज़ ऐसे वैसे आप मत टच कीजिए। बेस्ट बेहतर यह है कि आप जाके खुद जो है उस इन्फॉर्मेशन को वेरीफाई करें। बहुत सारे जो Cryptocurrencies हैं, आईसीओज वगैरह हैं, उनके टेलीग्राम ग्रुप्स होते हैं, उनके ट्विटर अकाउंट्स होते हैं, वहाँ पे जाके आप वेरीफाई करें दोस्तों कि ये जेन्युइन है कि नहीं। कोई भी अगर आपको free air drop, free token ऐसा कुछ बोल रहा है तो प्लीज़ पहले जाके आप ट्विटर पे या टेलीग्राम ऐप पे जाके वेरीफाई कर लें कि ये हो रहा है कि नहीं, ये सच में है कि नहीं, ये जेन्युइन है कि नहीं, उसके बाद ही उस उसको एक्शन ले दोस्तों, वरना प्लीज़ अवॉइड करें, उसको स्पैम रिपोर्ट करें आपके ईमेल प्रोवाइडर से। अब ये पांचवी चीज़ दोस्तों, be careful of a new I C O. अब आईसीओ जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा तरीका है पैसे बनाने का, अपने Cryptocurrency इन्वेस्टमेंट्स को बहुत जल्दी थ्री एक्स फोर एक्स में ले जाने का तरीका अच्छा है वो। लेकिन आईसीओज में भी बहुत सारे दोस्तों स्कैम है अभी बहुत सारे। मैंने आपको क्या बोला था एक पहले वीडियो में कि आईसीओज जो हैं अभी बहुत नए हैं। अगर आपने मेरा आईसीओ वाला वीडियोस देखा होगा तो मैंने उसमें कहा था आईसीओ जो बहुत ही नया है, तो बहुत सारे जो आईसीओज हैं वो हालांकि जेन्युइन है लेकिन उनका कोई वर्किंग प्रोजेक्ट नहीं है। ऐसे भी आईसीओ जो बहुत अच्छे हैं जो जेन्युइन एक यूज केस लेके आ रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जो सिर्फ व्हाइट पेपर लेके आए हैं, एक सिर्फ एक रोड मैप है लेकिन कुछ प्रोजेक्ट या कुछ प्रोडक्ट बना नहीं है। तो ऐसे केस में अगर आप पैसे वगैरह ऐसे प्रोजेक्ट्स में डालें तो प्लीज़ आप केयरफुल रहें पैसे डालने के पहले, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम स्कैम्स होते हैं दोस्तों, क्योंकि लोगों को कुछ पता नहीं होता, ज़्यादा जो है कम्युनिटी बड़ी नहीं होती, तो बहुत जल्दी जो है यहाँ पे लोग जो है स्कैम्स का शिकार हो जाते हैं। तो प्लीज़ कोई नए आईसीओ में पैसे डालने से पहले अच्छी तरह रिसर्च करें, यूट्यूबर्स को सुने, ट्विटर पे जाके उसके अकाउंट को देखें, टेलीग्राम पे उसके फॉलोअर्स देखें और उसके बाद ही आप इन्वेस्ट करें दोस्तों। कहीं भी आपको कोई अगर रेड फ्लैग दिखा तो प्लीज़ आप उस आईसीओ में पैसे मत डालिएगा। अगर आप आईसीओ के बाद भी अगर जब exchanges में लिस्ट होता है दोस्तों, अगर वो प्रोजेक्ट अच्छा है तो आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को आप बढ़ा पाएंगे आगे। तो प्लीज़ आईसीओ के इस चक्कर में पड़ के प्लीज़ आप अपने इन्वेस्टमेंट्स मत खोइएगा दोस्तों।
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बेसिक फिर से पासवर्ड शेयर मत कीजिए, प्राइवेट की शेयर मत कीजिए, और आप अपना फ़ोन वगैरह भी हम जो बहुत आसानी से दे देते हैं दोस्तों वो भी मत कीजिए। ये पासवर्ड्स का तो आपको पता ही है, ये तो रूल एप्लीकेबल है हर चीज़ के साथ, इंटरनेट बैंकिंग के साथ भी एप्लीकेबल है, ईमेल आईडीज़ के साथ भी। प्राइवेट कीज जो है आपको, आप जब अपना कोई वॉलेट यूज़ करते हैं, तो मैंने एक MyEtherWallet का आपको ट्यूटोरियल दिया था, तो अगर आप में से कुछ जन जो MyEtherWallet use करे तो आपने देखा होगा कि एक प्राइवेट की मिलती है आपको। कभी भी आप अपना प्राइवेट की नहीं देंगे दोस्तों। अगर आपको कोई भी एड्रेस देना है जहाँ से आपको पेमेंट रिसीव करना है, सेंड करना है, तो वो हमेशा आपके पब्लिक एड्रेस से होगा दोस्तों। कभी भी कोई प्राइवेट की आपसे नहीं मांगेगा। अगर वो आपसे प्राइवेट की मांग रहा है तो वो स्कैम है, वो फेक है। कभी भी किसी भी सिनेरियो में कोई आपको अगर सौ Bitcoin भी दे रहा है तो आप प्राइवेट की मत दीजिएगा दोस्तों, ये प्योरली स्कैम है एक। प्लीज़ प्राइवेट कीज आप किसी को मत दीजिएगा। और फ़ोन के साथ अभी हमें केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि फ़ोन जो है बहुत लोगों का प्राइमरी डिवाइस बन गया आजकल की दुनिया में। तो फ़ोन्स को भी आप मत दीजिए, क्योंकि आपका फ़ोन में गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप है, आपके फ़ोन में आपके बाकी wallets हो सकते हैं दोस्तों। तो प्लीज़ इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। ये बहुत सारे लोग फॉलो नहीं करते दोस्तों। अब Cryptocurrency से क्या है, हम exchanges वगैरह पे खरीदते हैं, तो आप इंडियन एक्सचेंजेस से खरीदते होंगे, Koinex, Zebpay पे, या इंटरनेशनल हो गया Binance वगैरह से खरीदते होंगे। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, वहीं पे छोड़ देते हैं, exchanges में ही कॉइन्स छोड़ देते हैं दोस्तों। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो exchanges है ये भी हंड्रेड परसेंट सेफ नहीं है। ये exchanges भी हैक हो सकते हैं, हुए हैं इंसिडेंट्स exchanges हैक होने का। अभी मैंने रिसेंटली आपको Coincheck के बारे में बताया था मेरे क्रिप्टो अपडेट में कि कैसे एक्सचेंज जो है वो हैक हुआ था और वहां से जो है एन ई एम नाम के टोकन्स जो है चुराए गए थे। तो Cryptocurrency exchanges भी हैक हो सकते हैं दोस्तों। हैकर्स हमेशा ट्राई करते रहते हैं exchanges को हैक करते रहने का। तो प्लीज़ exchanges में मत स्टोर कीजिए। थोड़ा सा आप डेफिनेटली Ethereum वगैरह आप स्टोर कर सकते हैं ज़रा सा, ताकि आप ट्रेडिंग वगैरह पे आप उसको यूज़ कर सकें। क्योंकि क्या होता है, हर बार अगर आप अपने वॉलेट में रखेंगे और हर बार एक्सचेंज की ओर लेके जाएंगे तो एक फीस एसोसिएटेड होता है। तो एक बहुत ही छोटा अमाउंट, नॉमिनल सा अमाउंट आप exchanges में रख सकते हैं, लेकिन प्लीज़ अपना सारा जो होल्डिंग है प्लीज़ उसको एक्सचेंज में मत रखिएगा दोस्तों, क्योंकि ये कंप्लीटली रिस्की है। अब wallets की मैंने बात की है दोस्तों। अब मैं ये देखिए, ये चार पांच टाइप के wallets होते हैं। wallets क्या होते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप ट्रेडिंग वगैरह नहीं करते। ये आपने एक बार जब एक्सचेंज से आपने कॉइन्स खरीद लिए तो आप अपने खुद के wallets में रखते हैं। तो इसकी आपके पास पब्लिक एड्रेस होती है और जो मैंने बताया आपको प्राइवेट की मिलती है आपको। तो प्राइवेट की है वो तरीका इन wallets को अनलॉक करने का। wallets के बहुत सारे टाइप होते हैं दोस्तों। मोबाइल wallets होते हैं जो एक ऐप की तरह आपके वॉलेट में आ जाते हैं, इसमें बहुत पॉपुलर है Jaxx. तो यहाँ पे आप बहुत सारे करेंसीज वगैरह स्टोर कर सकते हैं, इससे बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो मोबाइल वॉलेट एक बहुत अच्छा तरीका है स्टोर करने का। हंड्रेड परसेंट सेफ नहीं है because online है। डेस्कटॉप wallets होते हैं दोस्तों, जो एक डेस्कटॉप पे आप एक एक डेस्कटॉप क्लाइंट डाउनलोड करके आप उसे चला सकते हैं, तो डेस्कटॉप wallets भी अवेलेबल होते हैं। वेब wallets होते हैं जो ब्राउजर पे चलते हैं, सबसे पॉपुलर है MyEtherWallet. तो MyEtherWallet तो सब मैंने आपको ट्यूटोरियल भी दिया है पहले, मैं नीचे भी एक कमेंट में लिंक छोड़ दूंगा MyEtherWallet की। MyEtherWallet बहुत ही पॉपुलर है, बहुत सारे आई सी ओज वगैरह जो है वो आपसे लिंक मांगेंगे कहाँ से आप Ethereum वगैरह भेजने वाले हैं, तो आप MyEtherWallet का जो है पब्लिक एड्रेस आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी रिकमेंडेड है, काफ़ी सेफ है। सिर्फ आप सेफ्टी ये देखिएगा जब भी आप एक्सेस कर रहे हैं वेब wallets को कि वो जो लिंक का जो एड्रेस है उसमें एक H T T P S एक सिक्योर जो उसका वो एक साइन है, एक लॉक के साथ जो एक एक साइन रहता है ऊपर ब्राउजर पे, उसे आप उसे आप चेक कर लें कभी भी यूज़ करने के पहले। Paper wallets के तो दोस्तों आप ये जो अपनी प्राइवेट की है ऐसे आप डाउनलोड करके प्रिंट करके उसे आप पेपर पे रख लेते हैं, और बाकी जो है आप कहीं भी इसका जो है आप ऑनलाइन आप कहीं भी इसको रखते नहीं हैं। और जब भी आपको वॉलेट यूज़ करना होता है तो वापस वो Paper wallets के थ्रू आप देख के आप वापस प्राइवेट की वगैरह आप इनपुट करके कंप्यूटर पे आप वापस जनरेट करते हैं वॉलेट। Paper wallets सेफ है, लेकिन ऑब्वियसली अब इनको स्टोरेज का आपको खुद ध्यान रखना पड़ेगा, आपको सेफली रखना पड़ेगा, कहीं पानी से या कभी अगर पेन इंक इंक वगैरह जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जो पेपर पे आप जब रखते हैं wallets को, तो ऐसा कुछ ना हो जाए, पेपर कभी कभी इधर उधर भी हो जाता है, Paper wallets के साथ वो प्रॉब्लम है। सबसे जो रिकमेंडेड तरीका है, सबसे जो रिकमेंडेड वॉलेट है दोस्तों, वो है Hardware वॉलेट। तो इसमें जो सबसे फेमस है वो है Ledger Nano S और Trezor. तो ये हालांकि महंगे हैं दोस्तों, अभी India में पंद्रह हज़ार के आसपास इनका दाम है, लेकिन मैं आपको ये बोलूँगा दोस्तों, हाँ अगर आप दस पंद्रह हज़ार ही इन्वेस्ट करें तो आप मत लीजिए, लेकिन आपका इन्वेस्टमेंट जहाँ पचास हज़ार साठ हज़ार के ऊपर चला गया दोस्तों, तो प्लीज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप Hardware wallets लें। महंगे हैं मैं जानता हूँ दोस्तों, लेकिन ये इंश्योर करेंगे कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो हंड्रेड परसेंट सेफ रहे। Hardware वॉलेट बेसिकली आप जाके गूगल कीजिएगा या अमेजॉन पे देखिएगा, वो बेसिकली एक पेन ड्राइव की तरह दिखते हैं जहाँ पे आप अपना करेंसी जो है बहुत सेफली स्टोर कर सकते हैं। Hardware wallets को लेके मैं बहुत जल्दी एक वीडियो बनाने वाला हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि Hardware wallets को यूज़ कैसे किया जाए। दूसरी बात दोस्तों, रेप्यूटेड exchanges यूज़ करें। दोस्तों कई बार exchanges जो है बहुत नए नए आते हैं, बहुत सारे कॉइन्स आप देखेंगे नए नए exchanges पे, लेकिन मैं नॉर्मली दोस्तों मैं ज़्यादा जो है exchanges यूज़ नहीं करता हूँ। मैं एक दो तीन चार जो बहुत अच्छे रेप्यूटेड एक्सचेंजेस वहीं यूज़ करता हूँ। तो मैं एक आध कॉइन मुझे अगर अच्छा भी लग रहा है पर वो किसी ऐसे एक्सचेंज में जिसका नाम मैंने सुना नहीं है, सोशल मीडिया पे भी जिसके बारे में ज़्यादा बात नहीं हो रही है, मैं उस एक्सचेंज से दूर ही रहता हूँ दोस्तों। आप भी ये स्ट्रैटेजी अपनाएं, सिर्फ रेप्यूटेड exchanges को ही यूज़ करें, क्योंकि रेप्यूटेड exchanges जो हैं आपको एक जो एक तसल्ली देती है कि ये जो है एक यहाँ पे बहुत सारे कम्युनिटी बड़ा है, तो जो है स्कैम करने का या चीट करने का मौका उतना ही कम है दोस्तों। तो प्लीज़ किसी भी एक्सचेंज को यूज़ करने के पहले उसके रिव्यूज़ पढ़े, देखें लोग बात कर रहे हैं कि नहीं, उसके बाद ही exchanges यूज़ करें। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है दोस्तों, फाइनली आप कहीं भी जब भी एक्सचेंज यूज़ करेंगे तो आप two factor authentication definitely use कीजिएगा। स्कैम्स दोस्तों, अब मैंने Bitconnect स्कैम के ऊपर एक वीडियो बनाया था दोस्तों। स्कैम्स बहुत ही जो है लोगों को फंसा देती है दोस्तों। Bitconnect स्कैम के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो बोल रहे थे कि आप इतना इन्वेस्ट कीजिए, आपको हम टोकन्स देंगे, इस टोकन पे आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो ऐसे बहुत सारे स्कैम्स वगैरह चलते रहते दोस्तों। प्लीज़ सिंपल रखिए दोस्तों, आप सिर्फ इन्वेस्ट करेंगे और आपको वो लॉन्ग टर्म होल्ड करना है और आपको वो आगे जाके प्रॉफिट देंगे। बस आप सिंपल चीज़ है कि ये इंटरेस्ट वाली चीज़ों में और फिर आपको एक टोकन के बदले दो टोकन मिल रहे हैं, ऐसा कुछ भी आप कुछ ऐसे अजीबोगरीब जो चीज़ें हमारे समझ से बाहर है दोस्तों, उन चीज़ों में मत पड़े। सिंपल इन्वेस्टमेंट्स करें, सिंपल आप जो है आप अपना स्ट्रैटेजी रखें इन्वेस्टमेंट का, लॉन्ग टर्म होल्ड करें। ये स्कैम्स और ये इंटरेस्ट विंटरेस्ट के चक्कर में मत पड़े दोस्तों। कोई भी, मैं आपको इंग्लिश में एक सहेंगे दोस्तों, if it's too good to be true it probably is. बस ये इस चीज़ को आप याद रखें। किसी भी जो बहुत ही कोई ऐसा लग रहा है आपको बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस कर रहा है तो वो हंड्रेड परसेंट स्कैम है दोस्तों। तो बस इन चीज़ों से आप बच के रहें।
मैंने आपको पता मुझे पता है दोस्तों, मैंने आपको कहा था कि आपको मैं दस टिप्स दूंगा, लेकिन ये ग्यारहवां जो है ये एक बोनस टिप है दोस्तों। ये है डाइवर्सिफिकेशन। अब डाइवर्सिफिकेशन हर चीज़ में ज़रूरी है दोस्तों। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट्स में डाइवर्सिफिकेशन ज़रूरी है। किसी भी एक कॉइन में, किसी भी एक ही प्रोजेक्ट में आप अपने सारे इन्वेस्टमेंट मत कीजिए दोस्तों, प्लीज़ उसे फैला के रखें Cryptocurrencies के अंदर भी। और जो आपका जो इन्वेस्टमेंट कर भी रहे दोस्तों, वो सिर्फ Cryptocurrencies में न डालें, इसे अपने पोर्टफोलियो का सिर्फ दस से पंद्रह परसेंट रखें। बाकी जो है stocks, mutual funds, fix deposit, bank से बैंक सेविंग्स, हर जगह आप फैला के रखें दोस्तों। ये देखिए, मैं फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं दोस्तों, तो प्लीज़ इन्वेस्टमेंट करने के पहले आप एक प्रोफेशनल फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कीजिए। ये मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है कि डाइवर्सिफिकेशन जो है आपको हमेशा जो है सेफ रखेगा। अगर आप अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, तो अगर एक चीज़ डाउन है तो हो सकता है दूसरा चीज़ अप हो, तो कहीं और से आपको प्रॉफिट वगैरह मिल रहा होगा, तो उस चीज़ में डाइवर्सिफिकेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। करेंसीज में भी जब आप डाइवर्सिफाई करते हैं दोस्तों, तो हो सकता है एक करेंसी डाउन है, दूसरा ऊपर होगा, इसलिए ये भी ज़रूरी हो जाता है दोस्तों। तीसरा जो है दोस्तों, आप exchanges में भी डाइवर्सिफाई कीजिए, क्योंकि मैं यही बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर कोई एक, एक एक्सचेंज हैक हो जाता है तो ज़रूरी है कि आपके जो बाकी जो आपके जो इन्वेस्टमेंट के जो एवेन्यूज़ है वो खुले रहें, आपके जो बाकी जो थोड़े बहुत आपने उस इन्वेस्ट अगर एक्सचेंज में पैसे रखे हैं तो वो आपके सेफ रहें दोस्तों। थोड़ा तो आप रखेंगे ट्रेडिंग वगैरह के लिए, तो हो सकता है एक एक्सचेंज हैक हो जाए तो दूसरा एक्सचेंज आपका नहीं, दूसरा एक्सचेंज अवेलेबल होना चाहिए आपके पास। तो इसीलिए exchanges के अंदर भी डाइवर्सिफाई करना ज़रूरी है। तीन चार इंडियन exchanges में अकाउंट रखें, तीन चार इंटरनेशनल exchanges में अकाउंट रखें, ताकि आपके पास एक ऑप्शंस अवेलेबल है। ऑब्वियसली इन सब का आपको जो है डेटा, मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि आपको डेटा, पासवर्ड्स वगैरह आपको सेव करके रखना पड़ेगा, लेकिन डाइवर्सिफाई करना बहुत अच्छा है दोस्तों। इसी चीज़ इसी तरह आप सेफ्टी जो है wallets में भी आप जो है डाइवर्सिफाई करके रखें, कहीं जो ए, एक जगह आप मत रखें हर चीज़ को। ऐसा ना करें कि एक ही वॉलेट में, हालांकि Hardware वॉलेट सेफ है तो वहाँ पे जनरली आप रख सकते हैं मैक्सिमम, लेकिन थोड़ा बहुत जो है आप हमेशा जो है डाइवर्सिफाई करके रखें। थोड़ा मोबाइल वॉलेट में रखें, थोड़ा वेब बेस्ड वॉलेट में रख लें, थोड़ा पेपर में रख लें, थोड़ा exchanges में रख लें। तो ऐसे करने से क्या होगा, अगर आपको एक कोई चीज़ हैक वैक भी हो जाए या कहीं कुछ हम किसी तरह से हम एक्सेस नहीं कर पाए उन चीज़ों को, तो आपका सारा इन्वेस्टमेंट आपका जो है वो थ्रेटन नहीं होगा, आपके बाकी इन्वेस्टमेंट सेफ रहेंगे दोस्तों। तो ये था मेरा ग्यारहवां टिप। जाने से पहले दोस्तों मैं आपको यही बोलूंगा, स्टे सेफ, हैप्पी इन्वेस्टिंग। ये जो ग्यारह टिप्स है दोस्तों, इनको अगर आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपके जो Cryptocurrency investments है वो सेफ रहेंगे। आप बहुत आसानी से, बहुत ही आप चैन की सांस ले सकते हैं दोस्तों, और बहुत आसानी से आप देखेंगे आप अपने Cryptocurrency investments को ग्रो होते हुए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताएं दोस्तों। Thank you very much.